हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बालमुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं GyanXp। तो आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे 11 November 2020 CCC Exam में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं आज किन किन लोगों ने हमें क्वेश्चंस भेजे। हालांकि मैंने आज सभी के क्वेश्चंस शामिल नहीं किए हैं, बहुत से लोगों ने हमें क्वेश्चंस भेजे थे जिनमें से कुछ लोगों के क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला नाम है मनीष कुमार, राज गौतम, अनिल कुमार, भावना, सौर। इन सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। और जिनके भी क्वेश्चंस अभी हम अपनी क्लासेस में डिस्कस नहीं कर पाए, आप सभी के क्वेश्चंस अलग से सेपरेट वीडियोस में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि बहुत से लोगों ने हमें क्वेश्चंस भेजे हैं, सभी के क्वेश्चंस एक वीडियो में डिस्कस करना पॉसिबल नहीं होता है। तो आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। और आज भी हम सिलेक्टेड क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं जो कि ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए हैं। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ट्रांजिशन प्रभाव नहीं है? बताइए जल्दी से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। हालांकि इस टाइप का क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है, बस ऑप्शन इस बार थोड़े से चेंज कर दिए गए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, ब्लिंक्स डायगोनल, जो कि ट्रांजिशन इफेक्ट नहीं होता है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है, आईडी कमांड का उद्देश्य क्या है? ये लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आईडी कमांड का उद्देश्य क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, print effective and real UID, जिसको बोलते हैं यूजर आईडी, एंड जीआईडी जिसको बोलते हैं ग्रुप आईडी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। और अगला क्वेश्चन जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स भी है, इस क्वेश्चन में पूछा गया है, कभी-कभी ईमेल श्रृंखला में संदेश थ्रेड यानी पिछले संदेश को नहीं छोड़ना महत्वपूर्ण क्यों होता है? इसको इंग्लिश में नीचे हमने ट्रांसलेट करके लिख दिया है, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन 100% जेन्युइन क्वेश्चन हैं जो कि ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, to increase comprehension of the latest message and show the history of message that led up to this point in the exchange. इसको हमने हिंदी में नीचे ट्रांसलेट करके लिख दिया, आप देख सकते हैं। ओके, तो ये आज की क्लास का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया है। तो अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। एक डिफॉल्ट फ्रेम रिले वैन को किस प्रकार के भौतिक नेटवर्क के रूप में वर्गीकृत किया गया है? और प्रीवियस पेपर सॉल्यूशंस के वीडियोस में भी आपको इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे, क्योंकि इस मंथ हम पेपर सॉल्यूशंस में सिर्फ सेलेक्टेड क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, पहली बार ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं या फिर हमने इस तरह के क्वेश्चंस अपनी क्लासेस में डिस्कस नहीं किए हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गैर प्रसारण मल्टी एक्सेस।
और अगला क्वेश्चन है, उपयोगकर्ता गतिविधि पर नजर रखता है और पृष्ठभूमि में उस जानकारी को किसी और को प्रेषित करता है। Monitor users activity and transmit that information in the background to someone else. क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है, बस थोड़ा सा इसको बढ़ा चढ़ा के पूछा गया। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई स्पाईवेयर। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है, कीबोर्ड स्काई के आधार पर कार्य करता है। तो स्काई क्या होती है? कोडिंग टेक्निक होती है। कंप्यूटर्स में नंबर, सिंबल या स्पेशल कैरेक्टर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए स्काई कोड का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। कीबोर्ड जो होता है वो स्काई के आधार पर कार्य नहीं करता है। कीबोर्ड कुछ सिग्नल्स जनरेट करता है जब हम कोई की प्रेस करते हैं और उन सिग्नल्स को कंप्यूटर के द्वारा ट्रांसलेट किया जाता है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है, हालांकि इस क्वेश्चन को लगातार पिछले कई दिनों से पूछा जा रहा था, इसको हमने अपने पेपर सॉल्यूशंस के वीडियोस में डिस्कस नहीं किया था। आधार के लिए एसएमएस किस नंबर पर भेजते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1947। एसएमएस नंबर होता है जिसमें आप आधार ब्लॉक करने के लिए, रजिस्टर करने के लिए कई अलग-अलग तरह की सर्विसेज हैं जो कि UIDAI के द्वारा इस नंबर को जारी किया गया है। यहाँ पे आप आधार से रिलेटेड जानकारी ले सकते हैं या फिर आधार ब्लॉक कर सकते हैं। कई अलग-अलग तरह की सर्विसेज आपको इस नंबर के माध्यम से मिलती हैं। और अगला क्वेश्चन है, क्यूआर कोड की प्रकृति क्या है? What is the nature of QR code? Means QR code किस तरह का होता है? सर्कुलर, स्क्वायर, हॉरिजॉन्टल या फिर रेक्टेंगल? तो जो क्यूआर कोड होता है वो स्क्वायर में होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी स्क्वायर। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है, यूपीआई की स्थापना एनपीसीआई के द्वारा की गई। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बेसिक है, इससे पहले भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसको बस पूछने का तरीका थोड़ा सा चेंज किया गया है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है, पंच कार्ड का उपयोग क्या है? हालांकि जिसने भी इस क्वेश्चन को हमें भेजा था ऑप्शंस नहीं दिए, तो जो पंच कार्ड होता है उसको डिजिटल डेटा रिप्रेजेंटेशन के लिए इस्तेमाल होता है। कंप्यूटर में इनपुट देने के लिए पंच कार्ड का इस्तेमाल करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर कुछ इसी तरह का दिया रहा होगा, डिजिटल डेटा रिप्रेजेंटेशन, जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है, क्या रोबोट का उपयोग इंटेलिजेंस ब्यूरो के लिए किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। रोबोट्स का इस्तेमाल डिफेंस सेक्टर में इंटेलिजेंस ब्यूरो के द्वारा भी किया जाता है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया लिब्रे ऑफिस में हस्ताक्षर का उपयोग क्या है? तो लिब्रे ऑफिस में अगर आप फाइल मेन्यू के अंदर जाते हैं, जैसे हम यहाँ पे लिब्रे ऑफिस राइटर ओपन करते हैं, फाइल मेन्यू पे आज जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक डिजिटल सिग्नेचर का एक ऑप्शन मिलता है, जहां से आप अपने डॉक्यूमेंट को डिजिटली साइन कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D, all of the above. Integrity, authentication, non repudiation के लिए डिजिटल सिग्नेचर का इस्तेमाल किया जाता है लिब्रे ऑफिस राइटर या कैल्क या इम्प्रेस में।
और अगला क्वेश्चन पूछा गया लिब्रे ऑफिस में न्यूनतम जूम क्या है? सबसे पहले इस क्वेश्चन को अच्छे तरीके से समझ लीजिए। यहाँ पे राइटर, कैल्क, इंप्रेस नहीं लिखा गया, सिर्फ लिखा गया लिब्रे ऑफिस। तो लिब्रे ऑफिस में न्यूनतम जूम होता है फाइव परसेंट। अगर हम इंडिविजुअल की बात करें, जैसे राइटर में मिनिमम जूम होता है ट्वेंटी परसेंट, इसी तरह से कैल्क में भी मिनिमम जूम होता है ट्वेंटी परसेंट। और अगर हम इंप्रेस की बात करें तो मिनिमम जूम होता है फाइव परसेंट। तो लिब्रे ऑफिस का मिनिमम जूम क्या होगा? Five percent. और अगला क्वेश्चन है, क्रेडिट कार्ड के आविष्कारक कौन है? लगातार ये क्वेश्चन पिछले कई महीनों से कंटिन्यू पूछा जा रहा है। जॉन बिगिंस ने सबसे पहला क्रेडिट कार्ड डेवलप किया था या क्रेडिट कार्ड का आविष्कार किया था। और अगला क्वेश्चन है, उबंटू में ईमेल क्लाइंट क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंटरेस्टिंग भी है। तो ईमेल हम दो तरह से इस्तेमाल करते हैं, एक ईमेल क्लाइंट के थ्रू और दूसरा वेब ब्राउजर के थ्रू, जिसको हम वेब मेल के नाम से जानते हैं। तो ईमेल क्लाइंट क्या होता है? जैसे कि आउटलुक एक्सप्रेस, थंडरबर्ड, मेलबर्ड, ये सभी क्या है? ईमेल क्लाइंट होते हैं। लेकिन इस क्वेश्चन में पूछा गया है उबंटू में ईमेल क्लाइंट क्या है। जैसे आप विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं तो इसमें डिफॉल्ट जो हमारा मेल क्लाइंट होता है वो होता है आउटलुक एक्सप्रेस। और अगर हम उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो इसमें डिफॉल्ट मेल क्लाइंट होता है थंडरबर्ड। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन बड़ा है? जीबी, एमबी, टीबी, केबी। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन, आप सभी को पता होगा, टीबी सबसे बड़ा होता है, उसके बाद जीबी होता है, फिर एमबी, फिर केबी। तो केबी इनमें से सबसे स्मॉलेस्ट है, फिर होगा एमबी, फिर जीबी और टीबी, जो कि सबसे ज्यादा कैपेसिटी होती है। और अगला क्वेश्चन है, प्रथम कंप्यूटर इनियाक किस पीढ़ी का है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो इनियाक कंप्यूटर है वो सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है, ये फर्स्ट जनरेशन का कंप्यूटर है जिसको जे प्रस्पर एकर्ट और जॉन मॉचली ने डेवलप किया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रथम। और अगला क्वेश्चन है, आप इनमें से किसमें लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं? ट्विटर, इंस्टाग्राम, यूट्यूब या फिर ऊपर के सभी। तो ट्विटर, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, इन तीनों में आप लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऊपर के सभी। और अगला क्वेश्चन पूछा गया, लिब्रे ऑफिस में कंट्रोल प्लस जी का क्या उपयोग है? तो इसको भी आप देख लीजिए। जैसे हम यहाँ पे राइटर ओपन करते हैं, आपको जाना है एडिट मेन्यू के अंदर। यहाँ पे देखिए गो टू पेज की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस जी। अगर आप क्लिक करेंगे आपके डॉक्यूमेंट में मल्टीपल पेजेस हैं तो आप किसी एक स्पेसिफिक पेज पे जाने के लिए यहाँ पे पेज नंबर टाइप कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A, go to page. और अगला क्वेश्चन पूछा गया, यूट्यूब पर लाइव वीडियो देखना क्या कहलाता है? अपलोडिंग, डाउनलोडिंग, स्ट्रीमिंग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यूट्यूब पे या फिर फेसबुक पे या फिर इंस्टाग्राम पे लाइव स्ट्रीमिंग को देखना या लाइव वीडियो को देखना क्या कहता है? स्ट्रीमिंग। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्ट्रीमिंग। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में टेक्स्ट कलर किस मेन्यू से बदलते हैं? तो text colour LibreOffice Calc, Impress या फिर राइटर की बात करें तो इन तीनों में फॉर्मेटिंग मेन्यू का इस्तेमाल करके चेंज किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, फॉर्मेटिंग मेन्यू।
और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस में फाइल डिफॉल्ट रूप से किस नाम से सेव होता है? तो अगर आप राइटर, कैल्क, इंप्रेस इन तीनों में देखेंगे तो यहाँ पे जो हमारा टाइटल बार होता है वहां पे आप देख सकते हैं डिफॉल्ट फाइल नेम क्या है, अनटाइटल्ड। यहाँ पे वन टू थ्री जितने आप डॉक्यूमेंट ओपन करते जाएंगे इस तरह से नंबर्स बढ़ते जाएंगे। अब अगर आप इस फाइल को सेव करते हैं तो देखिए कहाँ डिफॉल्ट नेम क्या आता है, अनटाइटल्ड वन या टू या थ्री। तो डिफॉल्ट नेम क्या हो जाएगा, अनटाइटल्ड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। काफी बेसिक बेसिक पॉइंट से ट्रिपल सी एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और अगला क्वेश्चन है, यदि स्क्रीन पर समय नहीं दिख रहा है तो हम इसे देखने के लिए किस कमांड का उपयोग करेंगे? तो जिसने भी इस क्वेश्चन को हमें भेजा था पूरा कंप्लीट क्वेश्चन नहीं था, कुछ टूटी फूटी लैंग्वेज में इस क्वेश्चन को लिख के भेजा था इन्होंने और ऑप्शंस भी नहीं दिए थे। तो अगर ये क्वेश्चन लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड पूछा गया होगा तो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में टाइम और डेट देखने के लिए जो कमांड होता है वो होता है डेट, इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप डॉस या विंडोज में टाइम और डेट देखना चाहते हैं तो यहाँ पे टाइम कमांड का इस्तेमाल करेंगे। विंडोज और डॉस में दो अलग अलग तरह के कमांड्स होते हैं। अगर आप टाइम देखना चाहते हैं तो टाइम कमांड का इस्तेमाल करेंगे और डेट देखना चाहते हैं तो आप डेट कमांड का इस्तेमाल करेंगे। बट अगर आप लाइनक्स में जाएंगे तो डेट, ये टाइम और डेट दोनों शो करता है, दोनों के लिए सेम कमांड होता है डेट। ओके, तो अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। किसी इमेज को बड़ी स्क्रीन पर देखने के लिए प्लॉटर का उपयोग किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। बड़ी स्क्रीन पर किसी इमेज को देखने के लिए प्रोजेक्टर का इस्तेमाल किया जाता है, ना कि प्लॉटर का। और अगला क्वेश्चन, क्या हैकर के द्वारा कंप्यूटर को हैक करना हमेशा गलत और दंडनीय है? और जो लोग दिसंबर ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए एक छोटा सा सजेशन है, आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus complete course नाम की एक प्लेलिस्ट है, यहाँ से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप सिलेबस कंप्लीट कीजिए, उसके बाद आप प्रैक्टिस करिए, घर बैठे आराम से आप एक बार में ट्रिपल सी का एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। हमेशा दंडनीय नहीं होता है, क्योंकि दो तरह के हैकर्स होते हैं, एक होता है white hat, black hat, grey hat. तो इस तरह से अगर हम देखें तो तीन टाइप्स होते हैं। जो व्हाइट हैट हैकर्स होते हैं वो किसी कंपनी, ऑर्गेनाइजेशन या गवर्नमेंट के लिए काम करते हैं, जो कि किसी डेवलप किए गए सिस्टम की सिक्योरिटी को चेक करने के लिए उसे हैक करते हैं, उसमें क्या ड्रॉबैक्स हैं ये बताने के लिए इस टाइप के हैकर्स का इस्तेमाल होता है। तो ये एक तरह से हमेशा दंडनीय या गलत नहीं होता है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया, हैकर समुदाय में सबसे अच्छा हैकर किस हैकर को माना जाता है? अभी अभी मैंने एक्सप्लेन किया, तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। White hat hacker, blue hat hacker, grey hat hacker या फिर ब्लैक हैट हैकर।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, white hat hacker, जिनको अच्छा हैकर माना जाता है क्योंकि ये गवर्नमेंट या किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए उनकी सिक्योरिटी चेक करने के लिए, सिस्टम्स को हैक करने के लिए इस टाइप के हैकर्स का इस्तेमाल किया जाता है, ताकि पता चले कि उनके सिस्टम में सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स कहाँ कहाँ पे हो सकते हैं, कौन कौन सी सिक्योरिटी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है, हैकर से अपने डेटा की सुरक्षा करना क्या कहलाता है? तो जिसने भी इस क्वेश्चन को हमें भेजा था ऑप्शंस नहीं दिए थे, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्राइवेसी। और अगला क्वेश्चन पूछा गया लिब्रे ऑफिस में विंडो का आकार नहीं बदला जा सकता है। तो आप यहां से देख सकते हैं प्रैक्टिकल के साथ आप जाइए, इसका साइज चेंज कर सकते हैं, मींस इसको हम रिसाइज कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? फॉल्स, आकार आप बदल सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, स्टार्टअप योजना किसके लिए शुरू की गई? ये क्वेश्चन पहले भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, बस इसकी थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज कर दी जाती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उद्यमियों मींस इंटरप्रेन्योर्स के लिए स्टार्टअप इंडिया सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से एक योजना स्टार्ट की गई है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया control plus shift plus R किसकी शॉर्टकट कुंजी है? तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे भी ऑप्शंस नहीं दिए गए थे, तो आपको पता होना चाहिए control plus shift plus R किसकी शॉर्टकट की होती है। अगर आप रूलर को हाइड या अनहाइड करना चाहते हैं तो control plus shift plus R shortcut key का इस्तेमाल करेंगे। जैसे हम यहाँ पे राइटर ओपन करते हैं, रूलर क्या होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो लाइन दिख रही है ये हमारा रूलर है। इसको हाइड या अनहाइड करने के लिए आपको जाना है व्यू मेन्यू के अंदर, यहाँ पे आप रूलर का ऑप्शन देख सकते हैं। रूलर के लिए शॉर्टकट की है control plus shift plus R. अगर हम एक बार प्रेस करेंगे तो ये हाइड हो जाएगा। दोबारा से अगर हम यहाँ पे जाते हैं और इसी सेम शॉर्टकट की को अगर प्रेस करते हैं तो यहाँ पे ये रूलर हमारा शो होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, और इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप प्रीवियस पेपर सॉल्यूशंस में भी देख सकते हैं। तो जितने भी पेपर सॉल्यूशंस का हमने वीडियोस अपलोड किए एग्जाम से पहले एक बार आप जरूर देखिएगा। और ये सभी क्वेश्चंस हमारी वेबसाइट gyanxp dot com पे भी अपलोड होते हैं, तो जब भी आपके पास टाइम मिलता है आप यहाँ से प्रैक्टिस करते रहिए। और हमारी वेबसाइट gyanxp dot com पे आपको ट्रिपल सी न्यू सिलेबस से रिलेटेड पूरा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, model paper, mock test, video lectures, practice test, सारी चीजें इस वेबसाइट पे अपलोडेड हैं। तो यहाँ से भी आप अपने ट्रिपल सी एग्जाम की कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। साथ में जो लोग दिसंबर के लिए ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप लोग सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट कीजिए। हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus complete course नाम की प्लेलिस्ट है, उसे आप फॉलो कर सकते हैं। 57 वीडियोस में आपको पूरा सिलेबस फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। तो सिलेबस कंप्लीट कीजिए, इसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियोस देखते रहिए। ओके, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आज की क्लास कैसी लगी, और जिन लोगों ने आज हमें क्वेश्चंस भेजे, हालांकि सभी के क्वेश्चंस आज हम इस क्लास में डिस्कस नहीं कर पा रहे हैं, तो एक बार फिर से आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। और उम्मीद करते हैं आगे भी जिन लोगों का ट्रिपल सी का एग्जाम होगा, आप सभी इसी तरह से हमें 1 2 3 4 जितने भी क्वेश्चंस आपको याद होते हैं जरूर सेंड कीजिएगा। क्वेश्चन भेजने के लिए आप हमारा ईमेल आईडी यूज कर सकते हैं info gyanxp at the rate Gmail dot com, या फिर आप हमें व्हाट्सएप पे सेंड कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, या फिर आप हमें इंस्टा या फेसबुक पे सेंड कर सकते हैं। इंस्टा और फेसबुक आईडी है GyanXp, यहाँ पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं।
तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.